रहनी चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद अश्विनी जी। ग्लोबल ज्योतिष पुंज के चेयरमैन अश्विनी गौतम जी, डायरेक्टर रीना जी और उनके पतिदेव अरुण जी जो इस समय यहाँ पर नहीं हैं, वो कनाडा में हैं। आप बहुत बधाई के पात्र हैं। आपको मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं कि आपकी ये ऐप <clears throat> ज्योतिष की दुनिया में छा जाए, इतना नाम रोशन हो कि हर आदमी अपने घर में बैठे-बैठे समस्या का समाधान प्राप्त कर सके। आजकल डिजिटल का ज़माना है। अब वो पुराना ज़माना चला गया कि हमारे पास एक एक हफ्ते तक लोगों की वेटिंग रहती थी, लाइन लगा के बैठे रहते थे सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ आदमी, रात के ग्यारह बारह बजे तक नंबर आता था। अब वो सब चीज़ें ख़त्म हो गई और कोरोना काल ने तो डिजिटल को इतना अपग्रेड कर दिया कि उसकी वजह से ज्योतिषी अब घर बैठे आराम से अपॉइंटमेंट लेकर के अपना काम, घर में किचन में भी काम कर लो, कुकर की सीटी बज जाए बंद करके अपॉइंटमेंट कर लो, आराम से कोई भी काम बैठे बैठे कर सकते हो। यानी बहुत एक कोरोना काल के टाइम पर ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर डेवलप हो गए, ऐसी ऐसी ऐप आ गई कि उससे ज्योतिषी का रेवेन्यू बढ़ गया। कितनी बार ऐसा होता था हमारे साथ अपॉइंटमेंट ले ली चार लोगों ने, दो लोगों की ट्रेन मिस हो गई या उनका ड्राइवर नहीं आया, अपॉइंटमेंट कैंसिल। अब ऐसा नहीं है। अब तो ऐसा है कि पैसे डिपॉजिट किए और डिपॉजिट करते ही तुरंत बोलते हैं कब नंबर मिलेगा। काम बढ़ा, ज्योतिषियों का काम बढ़ा। और ये जो ऐप आजकल चालू हो रही हैं, इनमें भी कई ऐसी ऐप हैं जिन्होंने काफ़ी नाम रोशन कर रखा है, लेकिन वो सब IT के लोग हैं, वो खुद इंजीनियर हैं, वो इस लाइन की नॉलेज नहीं रखते, टेक्निकल नॉलेज उनको है, लेकिन क्या होगा उनको कुछ नहीं पता, ज्योतिष क्या है उनको कुछ नहीं पता, न्यूमरोलॉजी क्या है उनको कुछ नहीं पता, वास्तुशास्त्र क्या है उनको कुछ नहीं पता, पॉमिस्ट्री क्या है उनको कुछ नहीं पता, कैसे काम करता है गोचर कुछ भी नहीं पता, किसी की Kundli के बारे में कुछ नहीं पता। बस आप चाहते हैं इस लीडर की ये चीज़ मिल जाए तो वो जो भी टाइम स्टैंडर्ड उनको मिलता है वो लिख देते हैं। कुछ ऐपों की वजह से भी नुकसान हो रहा है।
आप देखेंगे बहुत सारी ऐपों के अंदर ऐसी स्थिति मैंने देखी है कि अगर आपको किसी वीआईपी आदमी का नंबर चाहिए, किसी सेलेब का नंबर चाहिए, सेलिब्रिटी का नंबर चाहिए, तो उनका डेट ऑफ बर्थ तो उनको मिल जाता है, लेकिन टाइम दोपहर को 12 बजे या रात को 12 बजे। अब उसके ऊपर प्रेडिक्शन करना इतना आसान काम तो होता नहीं है। अब बहुत सारे आपने देखा होगा क्रिकेट प्लेयर होते हैं, उनकी डेट ऑफ बर्थ फिक्स होती नहीं, वीआईपी नेताओं की डेट ऑफ बर्थ फिक्स होती नहीं, उसके प्रेडिक्शन करना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन ये जो ऐप है, ग्लोबल ज्योतिष पुंज की ऐप है, इसका फायदा इसमें यह रहेगा कि हमारे जैसे लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, इसमें क्वालिफाइड एस्ट्रोलॉजर इसमें इन्वॉल्व रहेंगे। इसमें स्वयं अश्विनी गौतम जी जो इसके चेयरमैन हैं, वो खुद बहुत अच्छे एस्ट्रोलॉजर हैं, तो आपको फीडबैक तो मिलेगा ना। अब एस्ट्रोसेज का फीडबैक क्या मिलेगा एस्ट्रोसेज वाले को, उसको क्या पता क्या चीज़ होती है, उसको तो कुछ नहीं पता। अब उसके अंदर 50% लोग तो मेरे पढ़ाए हुए बैठे हुए हैं। अब जितनी भी ऐप है उनमें सारे मेरे स्टूडेंट हैं, जो 70-80% जो मार्केट के अंदर स्टूडेंट है सब मेरे से पढ़ा हुआ है। अब वो लोग बताते हैं कि इनमें क्या प्रॉब्लम्स आती है, उनको सिर्फ पैसा कमाने से मतलब है, और ज़्यादा पैसा कमाने के चक्कर में आप ज्योतिष का नुकसान करोगे। इसलिए इस ऐप के माध्यम से मैं चाहता हूं कि आप सब लोग विद्वान यहां पर बैठे हैं, और हमने अश्विनी जी को यही कहा था कि इस ऐप में भीड़ इकट्ठी ना करके सिर्फ जो सेलेक्टेड एक्सपीरियंस एस्ट्रोलॉजर हैं उनको बुलाइए। अब आप लोगों का चेहरा यहां पर रहेगा, आपकी बैकग्राउंड, आपका 15, 20, 30 साल का एक्सपीरियंस यहां पर आपकी प्रोफाइल पर रहेगा, पॉपुलर फेस यहां पे रहेंगे, और एक दूसरे को हम सब जानते हैं। मान लो मेरे से कोई कमी हो गई तो मैंने बस जी से पूछ लिया, बस जी से कोई कमी की बात होगी तो मेरे से पूछ लिया, हम आपस में कोऑर्डिनेट करके अच्छा काम कर सकते हैं। और कोशिश भी आपको यही करनी चाहिए। ईमानदारी और सच्चाई हमेशा जिंदा रहती है, ये ध्यान कर लीजिएगा। आप काठ की हांडी एक बार ही चढ़ा सकते हो, बार बार नहीं। मैंने बहुत सारे ज्योतिषियों को देखा है, हमारे साथ टीवी पर भी आते रहे हैं, उन्होंने लोगों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, उसका अंजाम क्या हुआ, वो मार्केट से आउट हो गए, वो टीवी चैनलों से आउट हो गए।
आप अगर चाहते हो कि आपकी पूजा हो, आप ये चाहते हो कि आपके क्षेत्र के अंदर लोग आपको भगवान की तरह, उसके दर्जे की तरह पूजें कि भाई वाह बहुत अच्छा ज्योतिषी है, बहुत अच्छी डॉक्टर है सुदेश, बहुत शानदार एस्ट्रोलॉजर है, ऐसी अगर लोगों में सोच पैदा होगी तो ये जो ऐप है ये अपने आप में ऊंचाइयों को छुएगी। कंसल्टेशन दीजिए, ऐसी कंसल्टेशन दो कि ये टाइम ना बढ़ाओ आप कि मिनट चालू हैं, पर मिनट का पैसा है। अब आपने बीस रुपए मिनट रखा, तीस रुपए मिनट रखा, चालीस रुपए मिनट रखा, आपने सोचा मैं इसको लंबा खींचता रहूं, लंबा खींचता रहूं। ये ध्यान कर लो कि सामने वाला परेशान भी हो सकता है, वो मजबूरी में आपसे कंसल्टेशन ले रहा है। आप अपने पैसे की ज्यादा परवाह न करते हुए उसको सेटिस्फाई कीजिए। मेरा दावा है कि अगर आपने अच्छा काम किया, आपने अच्छे बीज बोए, तो आपके जो पुण्य के फल हैं ना, वो आपको पचास कस्टमर और देगा। एक आदमी को अगर आपने सेटिस्फाई किया, दस मिनट लगे, पंद्रह मिनट लगे, बीस मिनट लगे, पंद्रह से बीस मिनट हमें जनरल भी लगते ही हैं, हम पंद्रह से बीस मिनट में एक Kundli को देख लेते हैं। इतनी ही देर में तसल्ली के साथ अगर ऐप के ऊपर हमने किसी विदेशी को टाइम दिया और वो खुश हो गया, वो अपने पूरे रिश्तेदारों को, परिवार के लोगों को, सबको यही रिकमेंड करेगा कि वहां पे जाइए, उनसे बात कीजिए। अभी अभी मेरे पास में तीन मैसेज आ रखे हैं बाहर से, एक ऑस्ट्रेलिया से, एक कनाडा से, एक यूके से। सबके पैसे जमा हो गए डायरेक्ट मेरे से, यूट्यूब के थ्रू, फेसबुक के थ्रू। मैं उनको तसल्ली से बोलता हूं, वो पूछते हैं जी टाइम कितना दोगे? पहला प्रश्न उनका होता है टाइम कितना दोगे? मैं कहा कोई टाइम की बाउंडेशन नहीं है, सुबह से शाम तक ले लो। <laughs>
बस पे कर दो।
भाई तुम ग्यारह हजार पे करो, सुबह से शाम तक ले लो। शाम <laughs> मैं बड़े खुश होते हैं कि सुबह से शाम तक। मैं कहा हाँ जितना मर्जी टाइम लो, कोई दिक्कत नहीं है। बोले प्रश्न, मैं कहा जितने तुम्हारे दिमाग में सारे पूछ लेना। अब मुझे ये पता है कि एक आदमी के सोचने की क्षमता पंद्रह से बीस मिनट से ज्यादा होती ही नहीं है। पंद्रह से बीस मिनट के अंदर कितने प्रश्न वो पूछ सकता है, कितने आपके दिमाग में प्रश्न आ सकते हैं। अब ये हमारी शोध का विषय है, ये हमारे रिसर्च का विषय है, क्योंकि हमने इन सब चीज़ों को देखा है। अब आप लोग भी किसी ज्योतिषी के पास जाओ, कितनी देर में आप फ्री हो जाते हो?
अगर कोई बहुत ही चंद्रमा पीड़ित हो तो आधा घंटा लगाएगा बड़ी मुश्किल से। आधे घंटे के बाद बोलेगा अच्छा गुरुजी मैं चलता हूँ, फिर गेट से बाहर जाएगा, फिर अंदर आएगा, अच्छा गुरुजी माला रुद्राक्ष की लूँ कि तुलसी की लूँ कि मोती की लूँ? हमने कहा ठीक है आप मोती की ले लेना। फिर चला जाएगा, मोती मोटे वाले लूँ पतले वाले लूँ, फिर आ जाएगा। इतना दो तीन बार करेगा फिर वो चला जाएगा। बस में, मेट्रो में, कार में बैठने के बाद फिर पूछेगा गुरुजी एक बात और रह गई है। हमने कहा वो भी पूछ लो एक बात जो रह गई है, ज़्यादा ज़्यादा आधा घंटा। आप ये मत करो कि मैं तीस के तीन प्रश्नों के जवाब दूंगा, सिर्फ तीन प्रश्न के जवाब कभी आप पूरे दे ही नहीं सकते और आपकी छवि खराब हो जाएगी, छवि खराब हो जाएगी आपकी। अब एक, एक प्रश्न उसने पूछा, मेरी शादी का मामला है जी, शादी का एक प्रश्न। जैसे राजा बलि से ना भगवान विष्णु ने कितने पग मांगी? तीन पग। तीन पग में तीनों लोग नाप लिए। अब मान लो एक शादी का प्रश्न आ गया कि मेरी शादी, कि शादी का एक प्रश्न है जी, एक मेरे कैरियर का प्रश्न है जी, और एक मेरा घर कब बनेगा, तीन प्रश्न है। आपने कहा मैं तीन ही प्रश्नों के जवाब दूंगा, और कोई चंद्रमा पीड़ित आदमी टकर गया आपसे तो इन तीन प्रश्नों में आधा घंटा खींचेगा आपका। आपने बोला शादी का प्रश्न है, हाँ जी बताओ। अच्छा ये बताओ मेरी शादी कब होगी? आपने बता दिया बीस बाईस साल तीस साल में हो जाएगी। अच्छा कौन सी दिशा से होगी? दूसरा प्रश्न तो चालू हो गया, लेकिन प्रश्न शादी का ही है। उसने कहा फलानी दिशा से हो जाएगी। अच्छा लड़की अपनी कास्ट की होगी दूसरी कास्ट की होगी? अपनी दूसरी कास्ट की तो नहीं होगी। आपने कहा नहीं आप ही की कास्ट की होगी। कहता वो हमारे गोत्र से मिलती जुलती होगी ना? कहता हाँ उसी से मिलती जुलती होगी। अच्छा उसका चरित्र कैसा रहेगा? आपने कहा बहुत सती सावित्री होगी। कहता उसके माँ बाप कैसे होंगे? आदमी ज्योतिषी फ्रस्ट्रेट हो जाएगा। उसने कहा तू Kundli उठा और यहां से बाहर हो जा। उसके एक प्रश्न का जवाब देने में आप सक्षम नहीं है। इसलिए आप उनसे पूछो भाई जो तेरे प्रश्न है लिख करके ले आ। अब वो जितने प्रश्न लिख करके लाएगा वो उसमें बंध जाता है, उसका ब्रेन वहां बंध जाता है। योग की जो ध्यान की विधि ये कहती है कि आप एक दायरे में बंध गए, लक्ष्मण रेखा में बंध गए। वो जितने का है जितने पूछे प्रश्न बताओ कि ठीक है जी आप आ जाओ मेरे से प्रश्न पूछ लो। आप बारह की बारह प्रश्न अपने आप बता दो, उसके सारे प्रश्न खत्म हो जाएंगे।
क्योंकि Kundli में बारह भाव हैं और बारह भाव से अलग वो कुछ प्रश्न पूछ ही नहीं सकता। आप पहले लगन की बात बता दो कि भाई आपकी आयु ठीक है, पर्सनैलिटी अच्छी है, आप निरोगे रहोगे। दूसरा धन का मामला आएगा कि धन की बात बता दो कि आपके पास पैसा अच्छा रहेगा, आएगा जाएगा, रुकेगा नहीं, या जैसा भी आपको लगता है। तीसरा, भाई बंधु आपको धोखा देंगे, मित्र धोखा देंगे, माँ के साथ तालमेल बैठेगा कि नहीं बैठेगा, सुख साधन रहेंगे, मकान गाड़ी भूमि जायदाद कोठी कैसी रहेगी, संतान सुख रहेगा, रोग चोट ऋण वगैरह कैसा रहेगा, पत्नी अच्छी मिलेगी कि ललिता पवार जैसी मिलेगी, आयु कैसी रहेगी, उसके बाद भाग्य कर्म लाभ और मोक्ष। इतना बता के आपको बताने में लगेंगे पांच मिनट। कितना? Five minute. उसके बाद उसको बोलो भाई अब अपने प्रश्नों की लिस्ट निकाल। फिर वो लिस्ट देखेगा, आयु ये तो बता दिया, धन ये भी आपने बता दिया, अच्छा मकान का भी बता दिया, सब बता दिए, अच्छा जी धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा। आप दस मिनट में फ्री हो गए। इसलिए आप अपनी तरफ से बताने की कोशिश करोगे तो वो आदमी सेटिस्फाई होगा। अगर आप ये कहोगे कि अपने प्रश्न लेकर के आए हो आप पूछो, तो पूछता ही जाएगा और आप बताते जाओगे, आप फंसते जाओगे, वो पूछता जाएगा, आप फंसते चले जाओगे। इसलिए कस्टमर को सेटिस्फाई करने का तरीका बेस्ट है कि आप अपनी तरफ से बताना शुरू करो। कई लोगों को, ज्योतिषियों को प्रॉब्लम रहती है कि हम कहाँ से शुरू करें, क्या बताएं, बताएं क्या, ये व्यक्ति किस लिए आया है। आप दशा देखें, महादशा देखें या गोचर देखें, विवाह शादी देखें, क्या देखें, उसके लिए मैं आपको टिप्स देने वाला हूं और इन टिप्सों का इस्तेमाल आपको इस ऐप में करना है।